अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य पूर्वार्धे षोडशाधिकशततमः सर्गः। श्रीराम उवाच। भगवन् सर्वधर्मज्ञ चित्तेऽहङ्कारनामनि गलिते वा गलद्रूपे लिङ्गं सत्त्वस्य किं भवेत्? श्रीवसिष्ठ उवाच। बलादपि हि सञ्जाता न लिम्पन्त्याशयं सितम्। लोभमोहादयो दोषाः पयांसीव सरोरुहम्। मुदिताद्याः श्रियो वक्त्रं न मुञ्चति कदाचन। गलत्यहङ्कारमये चित्ते गलति दुष्कृते। वासनाग्रन्थयश्छिन्ना इव त्रुट्यन्त्यलं शनैः। कोपस्तानवमायाति मोहो मान्द्यं हि गच्छति। कामः क्लमं गच्छति च लोभः क्वापि पलायते। नोल्लसन्तीन्द्रियाण्युच्चैः खेदः स्फुरति नोच्चकैः। न दुःखान्युपबृंहन्ति न वल्गन्ति सुखानि च। सर्वत्र समतोदेति हृदि शैत्यप्रदायिनी। सुखदुःखादयस्त्वेते दृश्यन्ते यदि वा मुखे। दृश्यन्त एव तुच्छत्वान्नानुलिम्पन्ति ते मनः। चित्ते गलति गीर्वाणगणस्य स्पृहणीयताम्। साधुर्गच्छत्युदेत्यस्य समता शीतचन्द्रिका। उपशान्तं च कान्तं च सेव्यमप्रतिरोधि च। निभृतं चोर्जितं स्वच्छं वहतीत्थं महद्वपुः। भावाभावविरुद्धोऽपि विचित्रोऽपि महानपि। नानन्दाय न खेदाय सतां संसृतिविभ्रमः। बुद्ध्या लोकेन वस्तुन्यस्तमितापदि प्रवर्तते न यो मोहात्तं धिगस्तु नराधमम्। विश्रान्तिमाप्तुमुचितां चिरमङ्गदुःखरत्नाकरं जननसागरमुत्तितीर्षोः। कोऽहं कथं जगदिदं च परं च किं स्यात्? किं भोगकैरिति मतिः परमोऽभ्युपायः। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे पूर्वार्धे गलितचित्तलक्षणकथनं नाम षोडशाधिकशततमः सर्गः। अब श्री Yoga Vasistha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के पूर्वार्ध के 116वें सर्ग में सर्वथा विलीन हुए चित्त या विलीन होते हुए चित्त और अहंकार रूप चित्त के लक्षण बताए गए हैं। श्री रामचंद्र जी ने कहा, हे सर्वधर्मज्ञ, हे भगवन, अहंकार नामक चित्त जिस समय सर्वथा विलीन हो जाता है या विलीन होने लग जाता है, उस समय के वासना रहित अंतःकरण का क्या स्वरूप है? श्री वशिष्ठ जी बोले, हे श्री राम, वासना रहित अंतःकरण को बलपूर्वक उत्पन्न हुए भी लोभ, मोह आदि दोष वैसे ही लिप्त नहीं कर सकते, जैसे कमल पत्र को जल लिप्त नहीं कर सकते। अहंकार नामक चित्त और पाप के विलीन हो जाने पर पुरुष सदा शांत और प्रसन्न मुख रहता है। उस समय साधक की वासनाओं का समूह छिन्न भिन्न सा होकर धीरे धीरे बिल्कुल क्षीण होने लग जाता है तथा क्रोध और मोह का भी क्षय होने लगता है और काम और लोभ भी चले जाते हैं और इंद्रियाँ और दुख विकसित नहीं होते।
ये सुख दुख आदि प्रतीत होने पर भी तुच्छ होने के कारण उस साधक के मन को लिप्त नहीं कर सकते। चित्त के विलीन हो जाने पर उस श्रेष्ठ साधक पुरुष की देवतागण भी प्रशंसा करते हैं। उस पुरुष के हृदय में शीतल चांदनी रूपी समता उत्पन्न होती है। ऐसा श्रेष्ठ साधक पुरुष उपशांत, कमनीय माने सुंदर और सेव्य और अप्रतिरोधी, अर्थात दूसरे की इच्छा का विघात न करने वाला। जो थारी राय सो मारी राय। <laughs> और ऐसा साधक विनीत, बलशाली और स्वच्छ, श्रेष्ठ शरीर वाला होकर रहता है, जो बुद्धि की तीक्ष्णता से प्राप्त करने योग्य है और जिसकी प्राप्ति होने पर समस्त आपत्तियाँ अस्त हो जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं। उस परमात्म वस्तु में जो मनुष्य मोह के कारण प्रवृत्त नहीं होता, उस नराधम को धिक्कार है। हे श्री राम, दुख रूपी रत्नों की खानी और जन्म मरण रूप संसार सागर के पार होने की इच्छा वाले पुरुष को निरतिशयानंदमय परमात्मा में नित्य निरंतर समुचित विश्राम पाने के लिए मैं कौन हूँ और यह जगत क्या है तथा परमात्म तत्व कैसा है और इन तुच्छ भोगों में से कौन सा फल मिलने वाला है? इन प्रश्नों पर विवेक पूर्वक विचार करना चाहिए। यही परम साधन है। इसलिए मनुष्य को उपर्युक्त साधन का आश्रय लेना चाहिए।